हेलो my soul family, कैसे हैं आप सब? एंड I hope आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और अपना इनर वर्क ज़रूर कर रहे होंगे जहाँ पे भी होंगे। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। Thank you so much मेरे इस चैनल को इतना प्यार देने के लिए। And I am very glad कि मैं आपकी किसी भी तरीके से हेल्प कर पाती हूँ, चाहे वो कोई Spiritual Information शेयर करके हो या फिर टैरो कार्ड मैसेजेस के थ्रू। अगर आपने मेरा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, share and subscribe to the channel. और आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अगर आप मुझे कुछ बताना चाहते हैं तो, और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और आज का वीडियो है पार्ट नंबर 19। ये ऑलरेडी एक सीरीज़ है जो हम कर रहे हैं और उसी का कंटिन्यूएशन पार्ट है। जिन्होंने भी अभी तक पार्ट नंबर 1 से लेके पार्ट नंबर 18 तक नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले पार्ट नंबर 1 से लेके पार्ट नंबर 18 तक देखिएगा, उसके बाद आप पार्ट नंबर 19 देखिएगा, because ये कंटिन्यूएशन सीरीज़ है। तो अगर आप बीच में से कुछ पार्ट्स देखेंगे तो आपको नहीं समझ में आएगा कि हम क्या बात, बात कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और दूसरी चीज़, I am very sorry क्योंकि ये वीडियो ऑलमोस्ट एक महीने के बाद आ रहा है। सो, मेरी घर की एक शिफ्टिंग चल रही थी, ओके, और मुझे एक और चीज़ इस वीडियो के थ्रू, इस, इस पार्ट के थ्रू मैं आप सभी को कहना चाहूँगी कि ऑलमोस्ट जून की जो एनर्जी थी, ओके, वो कुछ एनर्जी ऐसी थी कि मैंने देखा लाइक अपने आसपास भी ऑन अ कलेक्टिव लेवल काफ़ी लोगों की शिफ्टिंग हुई है, लाइक न्यू होम, नया घर, न्यू प्लेस की एक शिफ्टिंग हुई है, ओके। होम चेंज बहुत सारे लोगों का हुआ है, जैसे कि स्टेट ही चेंज हो गया हो, ओके। सो I hope आप सबका, अ, स्टेट चेंज हुआ है। मुझे अभी तक इसका रीज़न नहीं मालूम है कि क्या रीज़न है, बट इतना पता है कि इसका बहुत बड़ा कुछ रीज़न है, because काफ़ी बड़े लेवल पे काफ़ी सारे लोगों के होम चेंज हुए हैं। सो because of एक होम की शिफ्टिंग चल रही थी, मेरा घर चेंज हो रहा था एक स्टेट से दूसरे स्टेट, जिसकी रिगार्डिंग, जिसकी वजह से मैं, अ, <laughs> कोई भी वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पा रही थी, मैं कोई इन्फॉर्मेशन नहीं रिकॉर्ड कर पा रही थी। सो I am sorry इतना डिले करने के लिए इस वीडियो को, बट कुछ भी डिले नहीं होता है, मुझे इतना पता है अभी तक, आप सभी को पता है कि सब कुछ राइट डिवाइन ऑर्डर के हिसाब से ही होता है। सो राइट डिवाइन ऑर्डर नहीं था और इवन, uh, येस्टरडे यानी कि कल, uh, हुआ ये कि मैंने ऑलरेडी ये वीडियो रिकॉर्ड किया था, एडिटिंग कंप्लीट कर दी, एडिटिंग कंप्लीट करने के बाद मैं अपलोड करने जा रही थी, उसके पहले ये वीडियो डिलीट हो गया। सो, ये वीडियो अब मैं वापस से रिकॉर्ड कर रही हूँ। सो, मुझे एक चीज़ समझ में आई है कि अभी भी उसका राइट डिवाइन ऑर्डर नहीं आया था, अदरवाइज ये वीडियो कल ही आ गया होता।
तो चलिए आज का वीडियो फाइनली शुरू करते हैं और जानते हैं कि आगे क्या हुआ। जैसे कि हमने पार्ट नंबर 18 में जाना कि कैसे आर्क ऑफ the covenant जो था वो सील हो गया था वापस से, कैसे दो ग्रुप्स के बीच में कन्फ्लिक्ट्स हो रहे थे, जिसका रिजल्ट ये था कि स्फेयर ऑफ एमेंथी जो था वो दो हिस्सों में बढ़ गया था, ब्रेक हो गया था। हमने ये भी जाना कि रॉड एंड स्टाफ को डीएक्टिवेट कर दिया गया था और जो इनर अर्थ के पोर्टल्स थे जहाँ से एंट्री होती थी इनर अर्थ में, उन पोर्टल्स को भी बंद कर दिया गया था उन सभी रेसेस के लिए कि सभी रेसेस सरफेस कल्चर पे जितनी भी रेसेस थी वो इनर अर्थ पोर्टल में एंटर नहीं कर सकती थी अब। ओके, सो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और अब जानते हैं कि इसके आगे क्या हुआ। सो, जो भी केओस आए, जो भी केओस हुए उस मिसफॉर्चून की वजह से जो अखेंतन फोर के टाइम फ्रेम पे हुआ, उसकी वजह से एक बहुत बड़ा मेजर डिवीजन जो था वो होना शुरू हो गया within the ranks of Elohim of density universe three, जो कि आता है आपका seven eight and nine dimension. Okay, और सीरियन काउंसिल जो डेंसिटी यूनिवर्स टू के हैं dimension four five and six, and raw confederacy from meta galactic core. Basically ये जो इंसिडेंट हुआ था अकेंतन फोर के टाइम फ्रेम के बाद, इसके बाद एक बेसिकली डिस्प्यूट होना शुरू हो गया इस टॉपिक के ऊपर कि अब ह्यूमन इवोल्यूशन के प्रोग्राम के साथ क्या करना चाहिए। और जो मेजोरिटी ऑफ एलोहिम थे उन्होंने अपनी लॉयल्टी अबेंडन कर दिया ह्यूमन रेसेस के साथ में। बेसिकली उन्होंने गिव अप कर दिया ह्यूमन रेस इवोल्यूशन के ऊपर कि ह्यूमन का कुछ नहीं हो सकता, इंसानों का कुछ नहीं हो सकता और अब मैं उनकी इवोल्यूशन में कोई हेल्प नहीं करने वाला। सो उन्होंने एक तरीके से अपनी लॉयल्टी अबेंडन कर दी और उन्होंने अपना सारा अटेंशन, सारा ध्यान अनु मेल्चिसेदेक और हिब्रू पीपल की तरफ ही लगाया, जिनके साथ उनके क्लोजर जेनेटिक टाइज थे। ओके, सो आने वाले समय पे जब अकेंतन फोर जब उनकी डेथ हो गई, उनके आने उनकी डेथ के बाद बेसिकली एलोहिम और सीरियन काउंसिल ने अपना फेवरेटिज्म दिखाना शुरू कर दिया इन ग्रुप्स के ऊपर। बेसिकली वो पर्पसफुली इन्हीं ग्रुप्स को देख रहे थे और अपना इन्फ्लुएंस कर रहे थे जो भी कल्चर्स डेवलप्ड हो रही थी उस टाइम फ्रेम पे कि वो जो है डिस्टॉर्टेड टेम्पलर क्रीड को ही अडॉप्ट करें। ओके, क्योंकि उनका ये मानना था, वो ये बिलीव कर रहे थे कि वो अपने ग्रुप्स को, अपने जिन जिन जो रेसेस अर्थ पे प्रेजेंट हैं उनके जीन कोड्स को वो प्योर रख सकते हैं अगर वो पेट्रियार्कल मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी को प्रमोट करते हैं। तो वो ऐसा बिलीव कर रहे थे कि अगर वो मेल डोमिनेशन को with in the races promote करते हैं, ओके, सो वो क्या कर पाएंगे इससे कि वो वुमेन ब्रीडर्स को कंट्रोल कर पाएंगे। सो वुमेन ब्रीडर्स को अगर वो कंट्रोल करते हैं तो एक तरीके से वो अपने खुद की जो ह्यूमन लिनिएज है, उनके जो जीन कोड्स हैं उनको प्योर रख पाएंगे। सो बेसिकली वो डिस्टॉर्टेड टेम्पलर क्रीड्स को आ, बोल रहे थे कि उसी को फॉलो करो और मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी होनी चाहिए, उसी को प्रमोशन दे रहे थे कि मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी होनी चाहिए, आदमी सुपीरियर होता है, औरत को दबाओ, ये सारी चीज़ें वो करना शुरू कर दिया था उन्होंने। क्योंकि जो इंटरब्रीडिंग का सिस्टम है वो वुमेन के हाथ में ही है और अगर आप वुमेन को ही कंट्रोल कर लोगे तो इंटरब्रीड नहीं कर पाएंगे, बच्चे पैदा नहीं कर पाएंगे। ओके, सो वो अपनी जीन लाइंस को प्योर रखना चाहते थे, जिस वजह से उन्होंने ये करना शुरू कर दिया। उन्होंने दूसरी चीज़ ये करना शुरू कर दिया कि ये उन्होंने बताना शुरू कर दिया, एलोहिम ने अपने जेनेटिक लाइंस को जो उनकी ह्यूमन लिनिएज थी उनके लिनिएज को ये बताना शुरू कर दिया कि वही चूजन वंस हैं जिनको कि स्पेशल प्रिविलेज दी गई है कि वही असेंड कर सकते हैं, उन्हीं के पास टीचिंग्स होंगी एलोहिम की ऑल्टर्ड टेम्पलर क्रीड की। ओके, यानी कि बाकी सभी के पास में असेंशन की टीचिंग्स नहीं है और सिर्फ वही चूजन वंस हैं, वही चुने हुए लोग हैं जिनके पास में ये राइट है कि वो असेंड कर सकते हैं। सो बेसिकली एलोहिम ने गिव अप कर दिया था बाकी rest of the human population के ऊपर और कोई अटेम्प्ट नहीं दिखाया कि वो हेल्प करे जनरल पॉपुलेशन की in realigning the damage, okay, जो कि दूसरे जेनेटिक कोड्स में आ गया था टेम्पलर एक्सल सी लगने की वजह से। ये सारी जब चीज़ें चल रही थी, इन सारी चीज़ों को देख के दूसरे other Elohim members, okay, so दूसरे मेंबर्स जो थे एलोहिम के, star Pleiadian Star League Council, Andromeda Council and Arcturian Federation, इन सबको ये सारा जो प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट हो रहा था, जो भेदभाव हो रहा था, ये सब कुछ ट्रीटमेंट बिल्कुल अनफेयर लगा, उनको नहीं अच्छा लगा। उनको लगा ये जो ट्रीटमेंट हो रहा है ह्यूमन एवोल्यूशन के साथ में ये अनफेयर है और उन्होंने अपील किया रॉ कॉन्फिडेंसी के पास कि आप इस मैटर में इंटरवेंशन करें। ओके, सो रॉ कॉन्फिडेंसी, जो कॉन्फिडेंसी थी उन्होंने अग्री किया कि ये ट्रीटमेंट जो एलोहिम कर रहे हैं ह्यूमन इवोल्यूशन के साथ में, इंसानों के साथ में, ह्यूमंस के साथ में, वो डिस्क्रिमिनेटरी है। ओके, और ये ह्यूमन इवोल्यूशन प्लान के साथ में डिस्ट्रक्शन, एक तरीके का डिस्ट्रक्शन ही है, ये ठीक नहीं है। ओके, जो वो कर रहे हैं ये ठीक नहीं है। उन्होंने ये चीज़ को एक्सेप्ट किया। ओके, सो इन 700 बीसी जो एजोराइट फैमिली है रॉ कॉन्फिडेंसी की, उनको बुलाया गया इनटू ऑपरेशन और उनको बनाया गया primary protectors of the covenant of the Paliador. इस सारे ट्रीटमेंट को देखते हुए अभी तक 700 बीसी के पहले तक एलोहिम ही प्राइमरी प्रोटे-, प्राइमरी प्रोटेक्टर्स थे, वही ह्यूमन इवोल्यूशन प्लान के ओवरसीयर्स थे, वही देख रहे थे इस पूरे इवोल्यूशन प्लान को। लेकिन उनका ये सारा भेदभाव देख करके जब एलोहिम, दूसरे मेंबर्स एलोहिम के और Pleiadian Star League Council, Andromeda Council और आर्केटेरियन फेडरेशन जब रॉ कॉन्फिडेंसी के पास में गए और उन्होंने उनको अपील किया कि आप इस मैटर में कुछ कीजिए, तब एजोराइट फैमिली जो थी रॉ कॉन्फिडेंसी की, उनको बुलाया गया और उनको बनाया गया primary protectors of the covenant of the Paliador और उनको बोला गया कि अब आपको बायस्ड एलोहिम, जो भेदभाव कर रहे हैं एलोहिम, उनके साथ में काम करना है। एजोराइट्स को दिया गया इक्वल हैंड कि अब आपको भी इक्वल हैंड दिया जाता है, आप बराबर, आप भी प्रोटेक्टर्स हो और आपको भी ह्यूमन इवोल्यूशन को देखना है।
अब एजोराइट्स का जो प्राइम प्राइमरी कंसर्न था वो ये था कि सबसे पहले तो उनको रीअलाइन करने थे मॉर्फोजेनेटिक फील्ड स्फेयर ऑफ एमेंथी के, और बाकी सभी रेसेस की जो रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है जो कि रिमूव्ड हो गई है टेम्पलर एक्सल सील लगने की वजह से, ओके, और उनकी टेम्पलर एक्सल सील लगने की वजह से उनकी रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को निकाल दिया गया था स्फेयर ऑफ एमेंथी में से, उन सभी रेसेस की रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को वापस से रीइंटीग्रेट करना है, वापस से जोड़ना था स्फेयर ऑफ एमेंथी में, ओके। और तीसरी चीज़ जो है दी, जो हॉल ऑफ एमेंथी ओपन होने वाले थे, ओके, अब 2017 एडी में, उसके लिए सभी को मास असेंशन वेव के लिए सभी को रेडी करना था, ओके। सो ये तीन प्राइमरी कंसर्न थे उनके, ओके, जैसे कि मैंने आपको बताया कि उनके प्राइमरी तीन कंसर्न थे। सबसे पहला ये कि उनको एक तो सबसे पहले तो उनको अपनी रेसेस को जिनकी जिन रेसेस के अंदर टेम्पलर एक्सल सील लग गई थी, उनका रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को निकाल दिया गया था स्फेयर ऑफ एमेंथी में से, उनको वापस से रीइंटीग्रेट करना था और स्फेयर ऑफ एमेंथी के मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को रीअलाइन करना था। और तीसरी चीज़, सभी को मास असेंशन वेव के लिए तैयार करना था 2017 के लिए, जब हॉल ऑफ एमेंथी ओपन होने वाले थे। और इसका मतलब ये था कि सभी असेंड कर पाएँ, ओके, उसके लिए आ, सारी तैयारी करनी थी। सो, इस टाइम फ्रेम पे एजोराइट्स और एलोहिम इन दोनों ने काम किया इकट्ठा होके थ्रू मेल्चिसडिक क्लोएस्टर रेस, और इन्होंने एस्टेब्लिश किया एसीन ब्रदरहुड अबाउट 1240 BC, जो कि ओरिजिनली डिजाइन किया गया था to bring undistorted Templar teachings of law of one back into manifestation of earth on earth. Okay, so Essene brotherhood को जो क्रिएट uh, करने का रीज़न था, जो इंटेंशन था, वो ये था कि जो ऑलरेडी uh, जैसे मैंने आपको बताया जो बायस्ड एलोहिम थे, जो भेदभाव कर रहे थे, वो डिस्टॉर्टेड टेम्पलर क्रीड को uh, और पेट्रियार्कल टेम्पलर क्रीड को कि मेल डोमिनेंट सोसाइटी होनी चाहिए, इन सब चीज़ों को आगे बढ़ा रहे थे। सो, इस एसीन ब्रदरहुड को बढ़ाने बनाने का जो इंटेंशन था वो ये था कि जो ओरिजिनल टीचिंग्स हैं, अनडिस्टॉर्टेड टेम्पलर टीचिंग्स हैं, लॉ ऑफ वन की जो टीचिंग्स हैं, उन सब टीचिंग्स को वापस से लेके आया जाए अर्थ पे। ओके, सो एसीन्स जो बेसिकली जो एसीन्स हैं, एसीन्स कौन है अब हम वो जानते हैं। Essenes basically originally one of the 25 families में से आते हैं मेल्चिसडिक क्लोएस्टर रेस के अंदर से। ओके, इन फैमिली के जो मेंबर्स हैं उन्होंने इंटरब्रीड किया, यानी बच्चे पैदा किए विद हिब्रू क्लोएस्टर रेसेस, जिसकी वजह से एक नई हाइब्रिड हिब्रू स्ट्रेन बन के आई। सो बेसिकली एसीन्स के अंदर दो प्राइमरी रेशियल डिविजन्स हुआ, दो जो मेल्चिसडिक क्लोएस्टर रेसेस थी और दूसरी जो हिब्रू मिक्स क्लोएस्टर रेस लिनिएज थी okay within several generations biased Elohim जो थे, उन्होंने अपना इस प्रोजेक्ट को अपने हाथ में, अपने ही डायरेक्शन में लेके गए वो, और उन्होंने इंटरब्रीड कराया कुछ मेल्चिस्डिक क्लोइस्टर फैमिलीज़ को विद हिब्रू मेल्चिस्डिक्स और प्रमोट किया पेट्रियाकल टेम्पलर क्रीड्स जो कि प्राइमरी फोकस बन गया एसीन ब्रदरहुड टीचिंग्स का। यानी कि जब एसीन ब्रदरहुड को एस्टेब्लिश किया गया था, बनाया गया था, तब उनको जो है टेम्पलर सील्स को हटाने के लिए बेसिकली ओरिजिनल टीचिंग्स को लेके आने के लिए ही बनाया गया था। लॉ ऑफ वन को कैसे फॉलो किया जाता है, इन सब टीचिंग्स को जो ओरिजिनल टीचिंग्स थी उनको आगे बढ़ाने के लिए, उनको बताने के लिए, उनको टीच करने के लिए ही एसीन ब्रदरहुड बनाया गया था। लेकिन एलोहिम ने इस इस पूरे प्रोजेक्ट को एक अपने ही डायरेक्शन में ले लिया, अपने ही डायरेक्शन में वो लेके गए और वो उन्होंने जो है जो उनके प्राइमरी जो एसिन ब्रदरहुड की टीचिंग्स थी उनको बना दिया, जो प्राइमरी फोकस जो बन गया वो पेट्रियार्कल टेम्पलर क्रीड ही बन गया कि मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी होनी चाहिए ओके डिस्टॉर्टेड टेम्पलर क्रीड को ही वो पढ़ाने लग गए ओके इसके आगे फिर क्या हुआ कि बाय 1150 बीसी जो प्रीस्ट ऑफ ओर थे उन्होंने अपने आप को अलग कर लिया from primary families of Essene of brotherhood और उन्होंने काम करना शुरू किया with few selected families of Essenes okay यानी एसीन्स की कुछ सेलेक्टेड फैमिलीज के साथ ही उन्होंने काम करना शुरू किया और हिब्रू और मेल्चिस्डिक क्लोइस्टर रेसेस के साथ, यानी इन रेसेस के साथ उन्होंने काम करना शुरू किया। ये वो फैमिलीज थी जिनको चूज़ किया गया था कि वो रीइंटीग्रेट करेंगी अनडिस्टॉर्टेड प्योर टेम्पलर टीचिंग्स और असेंशन वेव के लिए जो असेंशन आने वाला है 2017 एडी में ओके फिर इन 700 BC रॉ कॉन्फिडेंसी ने एजोराइट्स को इक्वल डायरेक्टिव कंट्रोल दे दिया ओवर ह्यूमन इवोल्यूशन और उनको पॉइंट कराया गया primary guardians of the covenant of the Paliador okay Azurites ने अपना काम करना शुरू किया अर्थ पे through Essenes of the priest of the Ur okay in 196 BC Azurites और सीरियन काउंसिल ने अटेम्प्ट करने की कोशिश की, अटेम्प्ट किया कि जो स्प्लिट आ रहा था विद इन मेल्चिस्डिक फैमिलीज उनको वापस से जोड़ के एक किया जाए ओके और उन्होंने कोशिश कैसे की, इनको जोड़ने की कोशिश कैसे की कि उन्होंने क्या किया कि मेल्चिस्डिक प्रीस्टहुड की जो पहले की टीचिंग्स थी, प्रीवियस टीचिंग्स थी, उनको कंबाइन कर दिया विद पेट्रियार्कल और प्योरेस्ट मेल्चिस्डिक्स। यानी कि उन्होंने पुरानी टीचिंग्स को और अभी जो पेट्रियार्कल टीचिंग्स चल रही थी मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी वाली, इन सब टीचिंग्स को कंबाइन करके एक कर दिया। और वो इसलिए किया क्योंकि वो चाहते थे कि ये जो ग्रुप्स में स्प्लिट आ रहा है, ये टूट रहे हैं, अलग अलग हो रहे हैं, ये ना टूटें और ये एक ही साथ रहें। जो ओरिजिनल मेल्चिस्डिक प्रीस्टहुड है जो आज भी एग्जिस्ट करते हैं, वो फाउंड, उनको फाउंड किया जाता है on surface earth in 1982 BC, जो अखेंतिन फोर के रीजन के भी प्रायर से वो हैं, within Hebrew cloister race in the area of Salem, जो बन गया है अभी जेरूसलेम। ओके।
एक ईटी नेफिलियम थे जो कि एक इमोर्टल सीरियन ह्यूमन हाइब्रिड थे सेकेंड सीडिंग पीरियड से, उनको अर्थ पे लेके आया गया फ्रॉम प्लैनेट नाइबिरू इन 1979 बीसी और उन्होंने कैरी किया एक patriarchal version of the Templar creed जिस, जिसकी वजह से अलाउड हुआ नॉलेज ऑफ असेंशन और जेनेटिक प्रोटेक्शन, कैसे अपनी जीन्स का प्रोटेक्शन किया जाए, कैसे असेंशन किया जाए, और ये सारी इंफॉर्मेशन और नॉलेज जो थी वो पहुंचाई गई हिब्रू और आर्यन रूट रेसेस को। ओके, हिब्रू क्लोइस्टर रेस और आर्यन रूट रेसेस को। ये इंडिविजुअल बने मेल्चिज़ेडेक, जिनका नाम था किंग ऑफ सेलेम, इनके बारे में बाइबल में है। ओके, और इन्हीं के फाउंडेशंस के ऊपर मॉडर्न डे जूइश रिलीजन्स जो थे वो रखे गए, यानी उस टाइम फ्रेम पे ये बना फाउंडेशन मॉडर्न डे जो आज के टाइम पे जूइश रिलीजन है उसका जो फाउंडेशन है वो यही है। Okay, with the establishment of priesthood of Melchizedek among Hebrew, Hebrew and Aryan root races, और इसी की वजह, अ, इन्हीं फाउंडेशंस की वजह से ओरिजिनल क-, कबाला का भी ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइज किया गया, यानी कबा-, कबाला को भी लेके आया गया इन्हीं प्राइमरी फाउंडेशन के ऊपर, इन्हीं टीचिंग्स के ऊपर, इसी नॉलेज के ऊपर। एक चीज़ हम आगे जाके जानेंगे जिस पे मैं एक सेपरेट वीडियो बनाने वाली हूँ कि, अ, जिन्होंने, जिन्हें पता है कबाला क्या होता है, जिन्हें पता है कथारा ग्रिड क्या है या ट्री ऑफ लाइफ क्या है, अ, वो आगे हम बात करेंगे। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे मैंने आपको बताया कि डिस्टॉर्टेड टेम्पलर क्रीड्स को वो फॉलो कर रहे थे। जो, जो ट्री ऑफ लाइफ है या कबाला है या कथारा ग्रिड्स है, इनमें जो है आपको गूगल पे 10 या 11 सर्कल्स वाला पूरा एक ब्लूप्रिंट दिखेगा। बेसिकली कथारा ग्रिड जो है वो एक डिवाइन, अ, डिवाइन होलोग्राफिक टेम्पलेट है, ब्लूप्रिंट है आपका, जिसके ऊपर आपका पूरा मॉर्फोजन, जो कि आपका मॉर्फोजेनेटिक फील्ड से कनेक्ट होता है, आप जिसके ऊपर आपके पूरी ह्यू-, फिजिकल बॉडी, मैटर बॉडी को मैनिफेस्ट किया जाता है। ओके, सो बेसिकली एक होलोग्राफिक टेम्पलेट है आपका। सो, उसमें 10 सर्कल्स या 11 सर्कल्स दे रखे हैं जो कि डिस्टॉर्टेड टेम्पलर क्रीड के अकॉर्डिंग आते हैं। अगर 10 सर्कल्स वाला है तो वो ड्रैकोनियंस का है, अगर 11 वाला है तो वो अनुनाकीज का है। जो ओरिजिनल कथारा, अ, ग्रिड है, जो ओरिजिनल कबाला है, वो 12 सर्कल्स वाला है। ओके, 12 डायमेंशंस, 12 सर्कल्स, because हर एक सर्कल हर एक डायमेंशन से कनेक्टेड है। सो, आगे मैं बताऊंगी आपको कि कौन-कौन से सिंबल्स हैं, ज्योमेट्रिकल सिंबल्स हैं या जो चीज़ें हैं जो, अ, बेसिकली हमें, हम कैसे पता लगा पाएँ कि हम इन चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, तो कैसे हम पता लगाएं कि हम किस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं। ओके, क्या हम डार्क फॉलन एंजेलिक्स जो हैं उनके, अ, उनके फ्रेमवर्क को फॉलो कर रहे हैं, हम टेम्पलार क्रीड्स, इनको डिस्टॉर्टेड टेम्पलार क्रीड को फॉलो कर रहे हैं, या फिर हम जो हमारी सीक्रेट ओरिजिनल, अ, लॉ वन की टीचिंग्स थी उनको फॉलो कर रहे हैं। ओके, सो आगे जाके एक इंडिविजुअल मैं वीडियो इसके ऊपर बनाने वाली हूँ। ओके, सो आगे जानते हैं इसके आगे क्या हुआ। सो इन nine, one nine six B C कुछ सक्सेस अचीव्ड हुई इन सभी, अ, टेम्पलार टीचिंग्स को कंबाइन करने से, ओल्ड टेम्पलार मेल्चिज़ेडेक्स को विद ब्लू फ्लेम मेल्चिज़ेडेक एसेंस को विद टेम्पलार मेल्चिज़ेडेक एसेंस को।
ओके, लेकिन इसके अचीवमेंट के बावजूद दो प्राइमरी डिविजन्स होना शुरू हो गए थे जो साफ साफ दिख रहे थे एसीन ब्रदरहुड के अंदर। ओके, जो जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि दो ग्रुप में डिवाइड हो गए थे, सो दो ग्रुप बहुत साफ साफ दिख रहा था। पहला ग्रुप था जिनका नाम था the Melchizedek and Hebrew Essenes, जिनको जो कि इन्फ्लुएंस जिनको इन्फ्लुएंस किया जा रहा था एलोहिम के, यानी कि जो बाइस्ड एलोहिम थे वो इस ग्रुप को इन्फ्लुएंस कर रहे थे। Okay, under the patriarchal Templar creed, okay, distorted creed, distorted Templar creed को, टीचिंग्स को, ओके, वो सब कुछ इनको पढ़ाया जा रहा था और इनको जाना जाता है Templar Melchizedeks. Okay, so Templar Melchizedeks का मतलब ये है कि इनकी जो जीन कोड्स हैं उनके अंदर जो है टेम्पलर एक्सल सील्स लगी हुई थी। ओके, ये वही प्राइमरी डेसेंडेंट्स हैं ऑफ हिब्रू मेल्चिज़ेडेक्स जिनके अंदर टेम्पलर सील रिसीव हुई थी इन 8000 बीसी और जिनकी मॉर्फोजेनेटिक फील्ड जो है अभी भी एल्सियन में थी और अभी भी रीइंटीग्रेट नहीं हुई थी स्फेयर ऑफ एमेंटी के अंदर। इस ग्रुप को एम्फेसाइज किया जा रहा था कि आप पेट्रियार्कल स्लैंट को ही फॉलो करो, टेम्पलर क्रीड को ही फॉलो करो with in the Jewish faith, और हैवीली इनको इन्फ्लुएंस किया जा रहा था इवोल्यूशन ऑफ क्रिश्चियन फेथ्स। जो टेम्पलर मेल्चिज़ेडेक एसीन्स है उनको ये पढ़ाया जा रहा था कि कैसे आप एलोहिम के दौरान, लाइक एलोहिम इन इस ग्रुप को टेम्पलर मेल्चिज़ेडेक एसीन्स जो थे इनको जो है पढ़ा रहे थे एलोहिम, और एलोहिम इनको बिलीव करवा रहे थे, विश्वास दिला रहे थे कि वो भगवान के चुने हुए लोग हैं और उन्हीं के पास चाबी है कि वो असेंड कर सकते हैं, बाकी सभी के पास चाबी नहीं है, बाकी सब असेंड नहीं कर सकते। एक चीज़ मैं आप सभी को बता दूँ इस वीडियो में कि हम सभी बच्चे जो हैं, हम सभी सोल्स जो हैं भगवान के ही बच्चे हैं। ओके, भगवान हमारे अंदर ही हैं, हम भगवान से अलग कभी नहीं हो सकते। ओके, सो ऐसा नहीं है कि किसी के पास असेंशन की जो आ, हम असेंड जो है वो पर्टिकुलर ग्रुप है वही असेंड कर सकता है और आ, बाकी लोग असेंड नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। हम सभी असेंड कर सकते हैं। ओके, हम सभी के पास ये राइट है कि हम सभी असेंड कर सकते हैं। लेकिन एलोहिम उनको ये समझा रहे थे टेम्पलर मेल्चिज़ेडेक्स को कि आप भगवान के चुने हुए लोग हैं जिनके पास असेंशन की चाबी है और आप ही असेंड कर सकते हो, बाकी लोग असेंड नहीं कर सकते। ओके, ये था पहला ग्रुप। दूसरा ग्रुप था जो जो कि था blue flame Melchizedek group. Okay, जिसके अंदर आता है Melchizedek cloister within the Essene brotherhood, जो कि सीक्रेटली काम कर रहे थे प्रीस्ट ऑफ उर के साथ में। Okay, under the Azurite council, जो कि प्राइमरी डेसेंडेंट्स थे of the pure blue flame cloister family of Melchizedek. Okay, जिनको बोला गया द ब्लू फ्लेम मेल्चिज़ेडेक्स। और इनके अंदर, इनके जीन कोड्स के अंदर कोई भी टेम्पलर सील्स नहीं थी। ओके, इन 8000 बीसी जो सील लगी गई थी इनके जीन कोड्स में कोई भी टेम्पलर सील नहीं थी। ब्लू फ्लेम मेल्चिज़ेडेक्स के जीन कोड्स प्योर थे, उनके अंदर कोई भी सील नहीं लगी थी और उनकी मॉर्फोजेनेटिक फील्ड जो थी वो स्फेयर ऑफ एमेंटी के अंदर ही थी। Okay, so protection ark of the covenant का और जो सीक्रेट्स थे स्फेयर ऑफ एमेंती के, वो प्लेस किए गए थे within the blue flame Melchizedek Essenes by the Azurite council. Okay, जो ब्लू फ्लेम मेल्चिज़ेडेक थे उनको पढ़ाया जा रहा था original non patriarchal egalitarian creed of undistorted Templar creeds, उन इस जिसमें इंक्लूड था sacred teachings of science of ascension, आप कैसे असेंशन कर सकते हो, कैसे असेंड कर सकते हो अपने आप को, जो रियलिटी क्या है रीइंकार्नेशन की, ईटी एंसेस्ट्री क्या है, okay, percepts of unity consciousness क्या होता है, लॉ ऑफ वन क्या होता है। सो जो ओरिजिनल टीचिंग्स थी वो इस ग्रुप को पढ़ाई जा रही थी by the Azurite council. Okay, so ये दो ग्रुप्स को एग्जिस्ट कर रहे थे एक दूसरे के साथ within the Essene brotherhood until 12 BC, जब एजोराइट काउंसिल ने ऑर्केस्ट्रेट किया एक नेक्स्ट मेजर इवेंट, जिस जो मेजर इवेंट, अ, उन्होंने ऑर्केस्ट्रेट किया वो इसलिए किया क्योंकि उनको प्रिपेयर करना था सभी रेसेस को for mass ascension. Okay, so Azurite council को ये पता था कि अगर वो सभी रेसेस को प्रिपेयर करना चाहते हैं, मास असेंशन, अ, करना चाहते हैं अगर 2017 एडी में, तो उनको स्फेयर ऑफ एमेंती को इंटीग्रेट, अ, इंटीग्रिटी को रिस्टोर करना पड़ेगा। Okay, by realigning the portions of the sphere, यानी स्फेयर ऑफ एमेंती के जो हिस्से जो हैं वो ट्रैप्ड हो गए हैं, फंस गए हैं within dimension to earth core. Okay, उनकी मॉर्फोजेनेटिक फील्ड जो टूट गई है, स्फेयर ऑफ एमेंती जो दो हिस्सों में टूट गया है, उसको वापस से जोड़ के एक करना होगा। ठीक है, और दूसरी चीज, जिन सोल्स के अ, जिन सोल्स की रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड के अन-, अ, जो है वो एल्सियन में है, यानी कि जिन, अ, जो मेल्चिस, टेम्पलर मेल्चिज़ेडेक्स हैं उनकी जो जीन्स हैं उसमें ज-, अ, उसमें जो है टेम्पलर सील्स लगी हुई है। ओके, जिस रीजन से उनकी रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को निकाल के एल्सियन में रख दिया गया था, पैलेडीज जो, जो कि पैलेडीज में आता है। ओके, सो एल्सियन मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को भी वाप-, जिनके अंदर टेम्पलर एक्सल सील आ गई थी अखेंतिन फोर के रीजन के टाइम पे, उनको स्टोर किया गया था साइरस बी स्टार सिस्टम के अंदर। ओके, सो उनको भी रीइंटीग्रेट करना था इनटू स्फेयर ऑफ एमेंती, यानी कि उनकी रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को भी वापस से जोड़ना था स्फेयर ऑफ एमेंती में। ओके, सो एक चीज हम सभी को ये जाननी है कि भले अखेंतिन फोर का कैंपेन फेल हुआ, लेकिन उन्होंने सक्सेसफुली जो अनु पीपल थे उनकी जो रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड थी उनको उन्होंने वापस से जोड़ा था, रीइंटीग्रेट किया था into the sphere of Amenti morphogenetic field. Okay, जैसे कि हमने पिछले पार्ट्स में जाना कि तीन ग्रुप्स को चूज किया गया था कि उनकी जो मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है, रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है, उसको रीअलाइन किया जाएगा, उसको ठीक किया जाएगा, क्योंकि उनकी जो रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड है उसमें बहुत सारा डिस्टॉर्शंस हो गया था। ओके, उनके जीन कोड्स बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्ट हो गए थे, जिसमें से पहला ग्रुप था अनु मेल्चिज़ेडेक्स, फिर सेकंड ग्रुप था टेम्पलर अनु और तीसरे थे हिब्रू मेल्चिज़ेडेक। सो अनु मेल्चिज़ेडेक्स और टेम्पलर अनु जो थे इनके जो, अ, रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड थी उनको ऑलरेडी रीअलाइन कर दिया था फेरो अखेंतिन फोर ने।
सो, अब बचते हैं हिब्रू मेल्चिसडिक्स ओके सो अब वैसा ही एक सिमिलर अरेंजमेंट करना था in reference to Templar and Templar XL seal raised families okay इस समय पे सिर्फ इतना ही नहीं था कि उनको सिर्फ इन रेस लाइन की इस ग्रुप की मदद करनी थी जो जिनकी जीन कोड्स के अंदर टेम्पलर एक्सल सील्स लगी थी, बल्कि इस बार सभी रेसेस को वापस से स्फेयर ऑफ एमेंती में एंटर करवाना था और दूसरी चीज स्फेयर ऑफ एमेंती को भी रीअलाइन करना था with original twelve strand DNA pattern okay यानी कि जो हमारा ओरिजिनल ब्लूप्रिंट है, हमारा जो ह्यूमन डीएनए का ब्लूप्रिंट है, ओरिजिनल ब्लूप्रिंट है ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए पैटर्न, उसको भी रीअलाइन करवाना था, उसको भी ठीक करना था स्फेयर ऑफ एमेंती में। सो रीअलाइनमेंट जो स्फेयर ऑफ एमेंती का था, वो जो अगर ऐसा हो जाता है कि ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट ये आ जाता है और सभी रेसेस वापस से स्फेयर ऑफ एमेंती में जुड़ जाती है, रीइंटीग्रेट हो जाती हैं, तो सभी रेसेस अपने जेनेटिक डिस्टॉर्शंस को हील कर पाएंगी और सभी रेसेस अर्थ पे, यानी जितनी भी रेसेस हैं सभी रेसेस प्रिपेयर कर पाएंगी for opening of the hall of Amenti, और वो भी असेंड कर पाएंगी, वो ओपन कर पाएंगी हॉल ऑफ एमेंती को, और सभी रेसेस के पास में ये राइट होगा कि वो असेंड कर सकती हैं। ओके सो इस रीअलाइनमेंट प्रोजेक्ट के लिए उनको वो एक रिक्वायरमेंट थी सर्विस की, ओके, और उनको ज़रूरत थी एक ट्वेल्थ लेवल अवतार की सर्विस की, ओके, और जिसका एनर्जेटिक इम्प्रिंट के अंदर ट्वेल्थ डायमेंशनल फ्रिक्वेंसी की अलाइनमेंट हो। ओके, जैसे कि अब आप सभी जानते हैं कि जब हम अवतार की बात कर रहे हैं तो हम बात कर रहे हैं अवतार आइडेंटिटी की। अवतार आइडेंटिटी कॉन्शियसनेस का मतलब है ट्वेल्थ स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट की। जो हमारा अवतार आइडेंटिटी है वो है डायमेंशन टेन, इलेवन एंड ट्वेल्व पे, जहां हम पूरी पूरी तरीके से फुल्ली अवेकन एनलाइटेंड होते हैं, हम पूरे ट्वेल्थ डायमेंशंस को कॉन्शियसनेस को हम एक्सेस कर सकते हैं। ओके, फुली अवेकन के साथ साथ फुली एनलाइटनमेंट बोल सकती हूँ। हमें ट्वेल्थ डायमेंशन ऑफ कॉन्शियसनेस हमें पता होता है, हम अवेकन होते हैं, हमारे बारह स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट जो है वो एक्टिवेट होता है। तो इस प्रोजेक्ट के लिए जो है उनको ज़रूरत थी एक ऐसे अवतार की जिसका ट्वेल्थ लेवल अवतार, जो कि ट्वेल्थ लेवल अवतार हो, जिसकी एनर्जेटिक इम्प्रिंट हो, जिसमें कि ट्वेल्थ लेवल डायमेंशन की फ्रिक्वेंसी का अलाइनमेंट हो सके। इस ट्वेल्थ लेवल अवतार को रीअलाइन करना था स्फेयर ऑफ एमेंती को, प्लस एल्सियन मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को, जो कि जैसे मैंने आपको बताया हिब्रू और अनु मेल्चिसडिक्स जो थे इनके जिनके अंदर टेम्पलर सील्स लग गई थी, उनकी रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को भी रीअलाइन करना था। और उनको इंटेंशन था कि उनको जो ये डेवलप हो रहा था एक एक ऐसी ग्रुप के अंदर जो स्प्लिट रेडी हो रहा था, दो हिस्सों में जो ग्रुप बट रहा था, उनको भी वापस से जोड़ के एक करके वापस एक करना था। ओके, सो उसको उनको जो है री एंटर कराना था। और एक नेक्स्ट उनका जो सोल पर्पस था वो ये था कि उनको नॉन ओरिजिनल इगैटेरियल टेम्पलर क्रीड को वापस से, उन टीचिंग्स को वापस से लेके आना था ऐसे इन ग्रुप्स के अंदर अंदर। सो बेसिकली अभी आप जान पाए होंगे कि उनके जो सोल ग्रुप उनका जो सोल पर्पस था वो क्या था ओके सबसे पहले तो उनको ओरिजिनल ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट को एंटर करवाना था स्फेयर ऑफ एमएनटी में। दूसरी चीज़ उनको हिब्रू और मेल्चिस्डिक मॉर्फोजेनेटिक फ़ील्ड जो एल्सियन में है उसको वापस से रीइंटीग्रेट करना था स्फेयर ऑफ एमएनटी में। तीसरी चीज़ जो है उनको ओरिजिनल जो टीचिंग्स थी लॉ वन की ओके ओरिजिनल सील्स थी, उनको उन टीचिंग्स को वापस से लेकर के आना था। चौथी चीज़ जो ग्रुप में ऐसी ग्रुप के अंदर जो डिवीज़न आ रहा था, उस डिवीज़न को ख़त्म करके सभी ग्रुप्स को वापस इकट्ठा एक करना था। So under the direction of Azurites of Raw Confederacy okay in 12 BC के अंदर एक ट्वेल्थ लेवल अवतार जो कि एक प्योर तारन ट्यूरिनिज्म वन सोल एसेंस थे, उनका जन्म हुआ outside of Bethlehem in a private residence एक प्राइवेट रेसिडेंस में। To a blue flame Melchizedek Hebrew Essene mother जिनकी जो मदर थी वो थी blue flame Melchizedek Hebrew Essenes Essene और जो उनके फादर थे वो थे blue flame Melchizedek Hebrew cloister Essene. ये कोई इमैकुलेट कॉन्सेप्शन नहीं था ओके बट एक और रेदर ऑर्केस्ट्रेट किया गया था ट्रेडिशनल मीन्स से, यानी कि जैसे हमने जाना है कि ये पैदा हुए थे इमैकुलेट कॉन्सेप्शन से ओके ये कोई एक इमैकुलेट कॉन्सेप्शन नहीं था, ये वैसे ही पैदा हुए थे जैसे हम सभी पैदा होते हैं ओके हम बच, जैसे बच्चे पैदा करते हैं वैसे ही ये भी पैदा हुए थे ओके सो ट्रेडिशनल तरीके से, यानी ओरिजिनल जैसे हम सभी पैदा होते हैं वैसे ही ये पैदा हुए थे। लेकिन इस प्रोसेस के लिए एक कपल को चूज किया गया था और इस कपल को प्रिपेयर किया जा रहा था by the priest of Ur. इनकी मम्मी का नाम था जूडी और इनके फादर का नाम था जोइश ओके और दोनों लीडर थे within the blue flame Melchizedek Essenes okay so इनके मम्मी पापा जो थे वो ब्लू फ्लेम मेल्चिस्डिक सेट के लीडर थे ओके सो इस इन इन ये जो चाइल्ड की जो सोल एसेंस थी ये बॉर्न हुई थी आउट ऑफ डेंसिटी यूनिवर्स फोर जो कि डायमेंशन टेन इलेवन एंड ट्वेल्व है और जो चाइल्ड सोल एसेंस थी वो डेंसिटी यूनिवर्स फोर अवतार सनादा के अंदर से निकल के आई थी, यानी कि जो इनका अवतार का जो सोल एसेंस का नाम है वो था नाम सनादा और इन इस चाइल्ड का नाम था जशुहा मेल्चिस्डिक या जशुहा ट्वेल्व। जशुहा ट्वेल्व का मतलब है कि twelve strand DNA template okay so जशुहा twelve या जशुहा मेल्चिस्डिक जो लेटर बन के आए जीज जिनको लेटर यानी कि बाद में बताया गया कि ये जीसस क्राइस्ट हैं और ये बेटे हैं मैरी एंड जोसेफ के ओके सो जो मैरी और जोसेफ नाम बताए गए हैं वो जीसस यानी कि जशुहा ट्वेल्व के पेरेंट्स नहीं थे ओके जो जो मैरी और जोसेफ थे वो पेरेंट्स इन इन अवतार चाइल्ड के पेरेंट्स नहीं थे, वो पेरेंट थे नाइन लेवल अवतार के पेरेंट थे वो जो इनके बाद जन्म लेने वाले थे ओके यानी कि वो भी एक अवतार थे और उनके वो मम्मी पापा थे मैरी और जोसेफ उनके मम्मी पापा थे। लेकिन जशुहा ट्वेल्व जो थे वो पैदा हुए to the descendants of the house of the Solomon और वो जब छोटे बच्चे थे तभी उनको कस्टडी में ले लिया गया था by the priest of Ur.
अब आगे इन सेवन बी सी एलोहिम ने ऑर्केस्ट्रेट किया birth of a ninth level avatar, जो कि जैसे मैंने आपको बताया एक ट्वेल्थ लेवल अवतार की ज़रूरत थी जिन, जो पैदा हुए, जिनका नाम था जशुहा मेल्चिसडेक या जशुहा ट्वेल्व, ओके, और जिनकी मदर का नाम था जूडी और जिनके फादर का नाम था जोइश, जो कि दोनों ब्लू फ्लेम, जो कि दोनों ही उनके जो पेरेंट्स थे वो दोनों ही ब्लू फ्लेम लीडर्स थे, ओके, ब्लू फ्लेम मेल्चिसडेक एसीन सेट के अंदर लीडर्स थे। अब इसके आगे सेवन बीसी में एलोहिम ने ये सब कुछ जो हमारा ट्वेल्व बीसी में हुआ, जशुआ ट्वेल्व जो पैदा हुआ ये एजोराइट जो थे, एजोराइट काउंस जो थे, एजोराइट्स जो थे बेसिकली वो ऑर्केस्ट्रेट कर रहे थे, उन्होंने ये सब कुछ किया, उनकी डायरेक्शन में ये सब कुछ हो रहा था। इधर सेवन बीसी में एलोहिम ने एक नाइन्थ लेवल अवतार का जन्म हुआ, एक नाइन्थ लेवल अवतार ने बर्थ लिया, जिस जो कि उसका सोल पर्पस ये था कि वो रीइंटीग्रेट करेगा टेम्पलर एक्सल सील सोल्स को, यानी जिनके अंदर टेम्पलर एक्सल सील्स लग गई हैं सोल्स पे जो साइरस बी में है, उनको वापस से रीइंटीग्रेट करेंगे वो स्फेयर ऑफ एमेंती में, और वो रीस्ट्रक्चर करेंगे patriarchal Templar creeds to be more reflected of the law of one, यानी लॉ ऑफ वन की टीचिंग जो ओरिजिनल टीचिंग्स हैं उनकी तरफ वो वापस से लेकर के आएंगे। सो, दोनों की जो सोल पर्पस थे वो अलग अलग थे, ओके। इस चाइल्ड का नाम था जशुहा, यानी कि जशुहा नाइन, इनको जशुहा नाइन भी बोला जाता है। और इनकी जो स्टोरीज और हैं कि वो उनका जन्म हुआ हिब्रू मेल्चिसडेक एसीन्स के अंदर में, मैरी एंड जोसेफ्स रिकॉर्डेड है इनका birth as Jesus in contemporary Christian doctrines, यानी कि हम बाइबल में पढ़ते हैं कि जो मैरी एंड जोसेफ थे उन जो जीसस क्राइस्ट पैदा हुए, जशुहा नाइन के जो पेरेंट्स थे उनका नाम था मैरी एंड जोसेफ, ओके। लेकिन जशुहा भी कोई इमैकुलेट कॉन्सेप्शन से पैदा नहीं हुए, ओके, बल्कि वो एक विजिटेशन से पैदा हुए ऑफ एन ईटी नेफिलियम, जो कि एक किंग मेल्चिसडेक की तरह ही पार्ट, तरीके से ही आए थे, यानी कि वो एक एंटिटी के पार्ट थे जिनका नाम था जहोवा। एंटिटी मतलब कि फैमिली कॉन्शियसनेस आप समझ सकते हैं, जहोवा एक फैमिली कॉन्शियसनेस का नाम है, ओके। सो जो एंटिटी जहोवा है यानी फैमिली कॉन्शियसनेस जो है जहोवा, वो one of the original contributors हैं जो जिन्होंने क्रिएशन किया है सीरियन अनुनाकी रेसेस का ऑफ डेंसिटी यूनिवर्स टू, जो एलोहिम के साथ काम कर रहे हैं since the time of treaty of El Anu, जो कि eight lakh forty eight years ago पहले हुई थी। सो, जो भी इवेंट्स अकेंतन फोर के टाइम फ्रेम पे हो रहे थे, इसीलिए एलोहिम नहीं चाहते थे कि वो ईटी एंसेस्ट्री की जो नॉलेज है वो जनरल ह्यूमन पॉपुलेशन के पास में अवेलेबल हो, ओके। सो जो सच्चाई थी, ट्रुथ थी जशुहा जशुहा के बर्थ की, उसको छुपा के रखा गया within the story of immaculate conception, okay. So जैसे कि अब सभी को पता है कि अखेंतन फोर के टाइम फ्रेम पे क्या चीज़ें हुई, तो एलोहिम नहीं चाहते थे कि अगर ये सारी चीज़ें जनरल ह्यूमन पॉपुलेशन के पास पहुंच गई कि ये जो ओरिजिनल नॉलेज है और सारी चीज़ें, तो क्या होगा। ओके, सो इसलिए उन्होंने इन चीज़ों को छुपा के रखा under the story of immaculate conception. और सेंचुरीज तक जब इनके दो अवतार के बर्थ हुए, लाइफ स्टोरीज जो जशुहा 12 की थी और जो लाइफ स्टोरीज जशुहा 9 की थी, प्लस एक और मैन जो एक अवतार नहीं था, लेकिन इन तीनों की स्टोरीज को इकट्ठा एक, अ, कंसोलिडेट करके एक पर्सनेज में बनाया, एक ही करेक्टर बना दिया जिनका नाम रखा गया जीसस क्राइस्ट। यानी कि आप कह सकते हैं कि Three Christs थे, ओके, जिसमें से दो अवतार लेवल थे, दो अवतार आइडेंटिटी थे, लेकिन एक जो थे वो अवतार आइडेंटिटी नहीं थे, ओके, जिनके बारे में अभी आगे जानेंगे कि वो थर्ड कौन थे। लेकिन उनमें से एक थे जशुहा 12, एक थे जशुहा 9, और दोनों के अपने अपने सोल पर्पस थे, जैसे कि आप सभी को अभी तक पता चल गया है कि दोनों के सोल पर्पस क्या थे। ओके, सो जो जशुहा 12 के बर्थ के साथ ही जो ट्वेल्थ लेवल अवतार थे, हिब्रू और मेल्चिसेदेक मॉर्फोजेनेटिक फील्ड जो एल्सियन में थी वो रीइंटीग्रेट हो गई स्फेयर ऑफ एमेंती में। ओके, जशुहा 12 के वजह से जो हिब्रू मेल्चिसेदेक्स की जेनेटिक इम्प्रिंट जो था वो भी ठीक हुआ, रिस्टोर हुआ, और उन इसी वजह से उन जो जूइश पीपल हैं उनको सेवियर कहते हैं कि वो हमारे सेवियर हैं। जूइश जो रिलीजन है वो जूइश जो पीपल हैं वो बोलते हैं कि वो उनके सेवियर्स हैं, वो इसीलिए बोलते हैं because जशुआ 12 पैदा हुए जिस वजह से उन्होंने उनकी जो रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड एल्सियन में थी उन्होंने उसको वापस से रीइंटीग्रेट किया स्फेयर ऑफ एमेंती में। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि तीन ग्रुप्स को चूज किया गया था। ओके, सो दो जो ग्रुप्स थे उनकी जो रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड थी वो फेरो अखिंदन 4 ने ठीक की थी, वापस से जोड़ी थी स्फेयर ऑफ एमेंती में। जो तीसरा ग्रुप था हिब्रू मेल्चिसेदेक्स का, उनकी जो रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड थी उनकी रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को वापस स्फेयर ऑफ एमेंती में जोड़ा था ज-, अ, जशुहा 12 ने। ओके, सो पोर्शंस जो थे स्फेयर ऑफ एमेंती के वो अभी भी ट्रैप थे within earth dimension 2 morphogenetic field, जो अकिंतिन 4 के रिजल्ट हुआ था, जो भी कुछ हुआ था उनके टाइम फ्रेम पे, वो भी रीअलाइन हुआ और इंटीग्रेट हुआ स्फेयर ऑफ एमेंती, वापस से रिस्टोर होके एक हो गया। यानी जो टुकड़े हो गए थे स्फेयर ऑफ एमेंती के, जशुहा 12 ने उन सभी चीज़ों को जोड़ के वापस से एक किया। ओके, एक ग्रेटर सेंस में जशुहा 12 बने सेवियर सिर्फ जूइश पीपल के नहीं बल्कि हम सभी रेसेस के लिए, क्योंकि अगर वो, वो जन्म नहीं लेते तो हॉल ऑफ एमेंती कभी भी वापस ओपन नहीं हो पाता, क्योंकि स्फेयर ऑफ एमेंती दो टुकड़ों में ही टूटा रहता। और आज जो आज हम अर्थ पे हम सभी के पास एक ऑप्शन है कि हम सभी असेंड कर सकते हैं। ओके, चाहे आप कोई भी रेस लाइन से हों, चाहे आप root race, Aryan root race से हों, चाहे आप एक स्टार सीड हैं, चाहे आप एक अर्थ सीड हैं, चाहे आप एक लाइट वर्कर हैं, चाहे आप एक एम्पाथ हैं, चाहे आप एक, अ, कोई भी, आप कोई भी हैं, ओके, हम, हम सभी असेंड कर सकते हैं। ओके, और हम सभी असेंड इसीलिए कर सकते हैं। सो हम सभी के लिए वो सेवियर का, अ, वो सेवियर बन के आए। ओके।
सो, जो रीअलाइंड स्फेयर ऑफ एमेंती था उनको उसको रखा गया स्टोरेज में within the ultra high frequency bands of dimension three और under protection of Azurites of the raw of confidence, वो उसकी प्रोटेक्शन कर रहे थे। एट एज ऑफ ट्वेंटी, जब वो बीस साल के हुए जशुहा ट्वेल्व, बिटवीन एट एडी उन्होंने अपनी पढ़ाई कंप्लीट की। उन्होंने ज़्यादातर अपनी पढ़ाई पर्शिया और इंडिया में कंप्लीट की। ओके, उसके बाद जशुहा ट्वेल्व को इजिप्ट लेके गए बाय प्रीस्ट ऑफ ओर, यानी प्रीस्ट ऑफ ओर उनको इजिप्ट ले गए गीज़ा में। उसके पहले उन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई पर्शिया और इंडिया में कंप्लीट की। ग्रेट पिरामिड ऑफ गीज़ा पे जब जशुहा ट्वेल्व को लेके जाया गया तब वो उस समय पे बीस से लेके थर्टी थ्री इयर्स के बीच में थे, यानी ट्वेंटी से लेके थर्टी थ्री इयर्स के बीच में थे। उस समय एट एडी से लेके ट्वेंटी वन एडी के बीच की टाइम फ्रेम की बात है ये। जशुआ ट्वेल्व और ब्लू फ्लेम मेल्चिज़ेडेक एसीन्स जो थे वो सीक्रेटली ऑर्केस्ट्रेट कर रहे थे असेंशन, यानी वो असेंड करवा रहे थे बहुत सारे वेरियस ग्रुप्स को डायरेक्टली पोर्टल पैसेज से आर्क ऑफ द कवेनेंट से। अब असेंशन कंडक्ट हो रहा था वाइल हॉल ऑफ एमेंती बंद था, लेकिन फिर भी असेंशन हो पा रहा था। वो इसलिए हो पा रहा था क्योंकि जो ट्वेल्थ लेवल अवतार जो जशुआ ट्वेल्थ थे उनकी जो एनर्जी फील्ड थी, जहाँ पे बायो एनर्जेटिक फील्ड कैरी कर सकती थी उन एनर्जी फील्ड्स को दूसरों की थ्रू सील्स ऑफ, जबकि स्फेयर ऑफ एमेंती पे सील्स लगे हुए हैं, लेकिन उनके एनर्जी फील्ड की वजह से असेंशन हो पा रहा था। ओके, क्योंकि उनकी एनर्जी फील्ड जो थी अवतार की, लोग जो थे असेंड कर सकते थे आर्क ऑफ द कवेनेंट में से इनटू ब्लू फ्लेम तारा में, और वहां से in blue flame morphogenetic field में, वहां से प्लैनेट तारा में। सो जशुहा ट्वेल्व हिब्रू एसिन रेसेस जो उन फॉलो कर रही थी blue flame cloister Melchizedek Essenes, उनको अपॉइंट किया गया बाय एजोराइट्स जो रॉ कॉन्फिडेंसी के थे कि आप शेयर करते हो गार्जियनशिप और आर्क ऑफ द कवेनेंट की with Melchizedek and Hebrew cloister races. जो डेसेंडेंट्स हैं इन ग्रुप्स के वो प्रेजेंटली कैरी करते हैं फुल ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए पैकेज अपने जीन कोड्स के अंदर, because ये वो ग्रुप है जिनको चूज किया गया था इन 1972 एडी कि वो पूरा फुल जेनेटिक रीअलाइनमेंट करेंगे, ओके, यानी कि फुल ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट इनके पास आ, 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 ये रीअलाइन करेंगे, ओके, और by the time travelling hybrid xenoid races. Okay, so अब जानते हैं हम जाइनोट रेसेस क्या हैं। जाइनोट्स बेसिकली क्रिएट की गई थी during present day Zeta infiltration, और इनको वापस से टाइम में भेजा गया था टू ताकि वो रीअलाइन कर सके कुछ एंसेस्टर ग्रुप्स विद ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए इम्प्रिंट, ताकि एक्सेलरेट हो सके प्रेजेंट में ह्यूमन के इवोल्यूशन में एक्सेलरेशन हो सके। ओके, यानी कि जाइनोट रेस जो है बेसिकली एक सुपर रेस है और ये जो रेस है हमारी गोल्ड ऑर्डर रेस है, ये टाइम ट्रेवलर्स हैं ओके ये बेसिकली फिशमैन और हाईएस्ट डीएनए स्ट्रैंड्स की तरह आते हैं, ये पॉजिटिव जेटाज हैं, ये ह्यूमन मास्टर रेस हैं और ये एक्सपर्ट टाइम ट्रेवलर्स हैं। इन्होंने टाइम ट्रेवल करके, यानी कि ये फ्यूचर में और इन्होंने ऑलरेडी देख लिया था कि कैसे जेटा ने पूरी अर्थ पे कंट्रोल कर लिया है ओके एक टाइमलाइन हमारी ये थी कि इन्होंने जो जेटा थे, इन्होंने पूरी जो है कैसे पूरी अर्थ पे अपने कंट्रोल कर लिया, इन्फिल्ट्रेट कर लिया और ह्यूमंस को एक गुलाम की तरह, एक लेबर की तरह जो है वो यूज़ कर रहे हैं, जिस वजह से ये उस टाइम फ्रेम में जा करके इन्होंने ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट को दिया था। ओके सो इन्होंने ही जो जाइनोट रेस है, ये इन्होंने ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट जो है ब्लू फ्लेम मेल्चिसडिक एसीन ग्रुप को दिया। ओके सो इन जो फॉलोअर्स थे या डेसेंडेंट्स थे, यानी बच्चे जो थे जशुआ ट्वेल्व के एसीन्स के ओके, ये वो ग्रुप्स है जिनको चूज़ किया गया था कि ये रीअलाइन करेंगे ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट को। जो ग्रुप्स जाइनोट जेनेटिक रिस्ट्रक्चर के साथ में इन्वॉल्व हैं, उनको कंसिडर किया जाता है सेलेशियल ह्यूमन लिनिएज because वो कैरी करते हैं ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट जो कि सिलिकेट मैट्रिक्स है ओके डिपेंड मैटर नहीं रखता कि वो कौन सी रेशियल लाइन से आते हैं, वो कौन सी कास्ट से बिलोंग करते हैं, कौन सी रेस से बिलोंग करते हैं, वो मैटर नहीं करता ओके सिलिकेट मैट्रिक्स जो था, वो अपीयर होता था विद इन इन फैमिली लाइंस में ऐसा रिसेसर जीन कंपोजिट जो कि डॉर्मेंट रहता था अनटिल उनके वो एक्टिवेशन नहीं करते थे, यानी कि वो ओपन नहीं होते थे उनके चक्रा आठ से लेके फिफ्टीन तक, यानी एट से लेके फिफ्टीन तक चक्रा जब तक एक्टिवेट नहीं हो जाता, तब तक उनका ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए डॉर्मेंट रहता था। Various groups within root race three to five and cloister race three to six और इसके साथ साथ बहुत सारी दूसरी हाइब्रिड रेस स्ट्रेन्स को भी चूज़ किया गया इस जेनेटिक रीअलाइनमेंट के लिए, ताकि जो ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट है वो डिस्ट्रीब्यूट हो सके और पूरी अर्थ पे, आज ह्यूमन अर्थ पे जेनेटिक लाइंस में, यानी आज टाइम फ्रेम में प्रेजेंट डे पे ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट को ज़िंदा रखने के लिए काफ़ी जगह इसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया ताकि हम इस ओरिजिनल डीएनए टेम्पलेट को ज़िंदा रख पाएँ ओके सो यह जो ग्रेटेस्ट कंसंट्रेशन है ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट का, वो पाया जाता है within Hebrew Melchizedek cloister race, Aryan root race, East Indian and Tibet racial lines okay so so, जब जशुहा ट्वेल्व का पीरियड चल रहा था, जब वो प्रैक्टिस कर रहे थे इजिप्ट में एट एडी से लेके ट्वेंटी वन एडी के टाइम फ्रेम पे, जो सेकंड क्राइस्ट थे जशुहा नाइन, उनकी पॉपुलैरिटी जो थी वो पॉपुलर हो रहे थे among the families of Templar Melchizedek और हिब्रू मेल्चिसडिक्स जिनको पता भी नहीं था, ना ही उनको कोई इंटरेस्ट था कि जशुहा ट्वेल्व जो है पैदा हुए हैं, यानी कि उनको नहीं पता था कि जशुआ ट्वेल्व पैदा हुए हैं, ना ही उनको कोई इंटरेस्ट था इस चीज़ में। जशुहा नाइन की पॉपुलैरिटी इन फैमिलीज़ में बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी। जशुहा नाइन को भी इजिप्ट में लेके आया गया फॉर इनिशिएशन, असेंशन उनकी कराई गई, उनको भी ट्रेनिंग दी गई, ऑर्डिनेशन भी दिया गया एज अ मेल्चिसेदेक प्रीस्ट, और उनको भी उनको भी राइट्स कंडक्ट कराए गए। और कुछ पोर्शंस जो राइट कंडक्ट करा रहे थे वो जशुहा ट्वेल्व ने भी जशुहा नाइन के राइट्स कंडक्ट किए। प्रायर उनके ऑर्डिनेशन इजिप्ट में जशुहा नाइन ने ट्रैवल किया throughout Nepal, Greece, Syria, Persia और तिब्बत, और उनकी ट्रेनिंग चली बहुत सारी इंटरफेथ डेक्ट्रॉन्स में, यानी बहुत सारी जगह पे उनकी ट्रेनिंग चली। जशुहा ट्वेल्व ने प्राइमरीली, जैसे मैंने आपको बताया कि इंडिया में पढ़ाई की और पर्शिया में पढ़ाई की जब वो इजिप्ट आए उसके पहले एट एज ऑफ ट्वेंटी, और उनकी जो टेम्पलर टीचिंग्स थी वो दिखाती थी stronger eastern orientation compare to Joshua nines की। ओके, जो ट्रेनिंग और असेंशन एक्टिविटीज़ थी जशुहा ट्वेल्व की और ब्लू फ्लेम मेल्चिसेदेक एसेंस की, वो रिमेन रही एज हिडन और प्रैक्टिस की जाती थी as a secret mystery schools, यानी कि वो पब्लिकली सभी के सामने चीज़ें नहीं थी, वो वो उनकी जो टीचिंग्स थी, उनकी जो असेंशन राइट्स, जो असेंशन वो करवा रहे थे वो छुपा के रखा गया था, एज अ हिडन रखा गया था और as a secret mystery school के तरीके से वो काम करते थे within Egypt at pyramids of Giza और दूसरी लोकेशंस में। ठीक है, प्रोग्रेसिवली बहुत ज़्यादा पर्सिक्वेशन होना शुरू हो गया फ्रॉम रोमन इन्फ्लुएंस और कुछ फैक्शंस में हिब्रू और टेम्पलर मेल्चिसेदेक रेशियल लाइंस में जो एक्सेप्ट नहीं करना चाहते थे कोई भी डेविएशन, कोई भी चेंज जो कि ओरिजिनल पेट्रियार्कल टेम्पलर क्रीड से अलग हटके हो। ठीक है, within Jewish religion by King Melchizedeks, यानी कि किंग मेल्चिसेदेक ने जो भी उनकी पेट्रियार्कल टेम्पलर क्रीड रखी थी कि मेल डोमिनेंट सोसाइटी होनी चाहिए, जो वो जो वो डिस्टॉर्टेड टीचिंग्स पढ़ा रहे थे, जो भी वो चीज़ें पढ़ा रहे थे, वो उससे अलग हट के जशुहा नाइन कुछ नया पढ़ा रहे थे, तो उनको वो चीज़ें एक्सेप्ट नहीं थी। ओके, उनको ये बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं हो रहा था, ये जो चेंज हो रहा था, जो न्यू टीचिंग्स आ रही थी, वो इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं थे। तो जब जशुहा नाइन थर्टी टू ईयर्स के थे, यानी ट्वेंटी फाइव एडी में, तब सपोर्टिव टेम्पलर मेल्चिसेदेक एसेंस की हेल्प से और एलोहिम ने जशुहा नाइन को उनकी बीवी, जिनको मैरी मंडेला बाइबल में बोला गया है, और उनके तीन बच्चों को, इन तीनों को, इन सभी को एक्साइल कर दिया to the territories of France, ताकि वो अवॉइड कर सकें political persecution. Okay, so twenty five AD में जशुहा नाइन को उनकी वाइफ जो मैरी मंडेला है और उनके तीन बच्चों को हटा करके उनको फ्रांस में शिफ्ट कर दिया गया बेसिकली। ओके, और उन ताकि वो जो चल रहा है पॉलिटिकली वो उन, उनसे वो दूर हट, हटा सकें। और दूसरे एक और मैन थे, एक और आदमी थे जिनका नाम था अरिहाबी, जो कि जेरूसलम बॉर्न हिब्रू अनु मेल्चिस्डिक थे। ओके, जिनको एलोहिम ने कुछ विजन्स दिखाए और उनको बिलीव करवाया अरिहाबी को कि वही जशुहा नाइन है, वही ट्रू जशुहा नाइन है। और ये वो मैन थे जिनको क्रूसीफाई किया गया था, जिनको सूली पर चढ़ाया गया था, जिनके हाथों पे कील ठोकी गई थी, ये वो मैन थे। यानी कि कोई भी अवतार क्राइस्ट को क्रूसीफाई नहीं किया गया था, ना ही जशुहा ट्वेल्व को, ना ही जशुहा नाइन को। ओके, दोनों को, दोनों ने ही अपने जेनेटिक फैमिली लाइंस को within Hebrew Melchizedek race lines को छोड़ा। यानी कि जो हमने पढ़ा है कि उनके कोई बच्चे नहीं थे, जीसस के कोई बच्चे नहीं थे, उनकी कोई शादी नहीं हुई थी, वो भी आ, सच नहीं है। उनके बच्चे भी थे, उनके जेनेटिक लाइंस भी थी, और दोनों जीसस ने, जीसस ट्वेल्व या जीसस नाइन बोल लीजिए या जशुहा ट्वेल्व, जशुहा नाइन, इन्होंने अपने जेनेटिक लाइंस को आ, ये छोड़ के गए पीछे अपने। ठीक है, सो बेसिकली अब इसके आगे क्या हुआ हम वो जानते हैं। ओके, सो दोनों ने अपनी फैमिली लाइंस को छोड़ा within Hebrew Melchizedek race lines. जो सेक्रीफाइस अरिहाबी ने किया उनको वो सेक्रीफाइस करवाया गया था, ऑर्केस्ट्रेट किया गया था ताकि वो जशुहा नाइन से उनका अटेंशन हटा सकें, जो रोमन इन्फ्लुएंस हो रहा था। ओके, जो कि टेम्पलर मेल्चिस, जो कि बेसिकली उनके ऊपर ध्यान रखा जा रहा था, और टेम्पलर मेल्चिसडिक और हिब्रू रेस लाइंस जो उनके ऊपर ध्यान रख रही थी, पॉलिटिकल परसुएशन से हटा हटा करके उनका ध्यान हटाने से हटाने के लिए ये सेक्रीफाइस करवाया गया अरिहाबी से, ताकि ध्यान हट सके जशुहा नाइन से, उनकी फैमिली से, उनकी उनकी लिनिएज से। और जो रिजरेक्शन दिखाया है बॉडी ऑफ क्राइस्ट, यानी कि अरिहाबी का, कि वो मर के फिर से वो जिंदा हो गए, वो ऑर्केस्ट्रेट किया गया था, यानी कि वो करवाया गया था, ऑर्केस्ट्रेट किया था एलोहिम ने through the use of holographic inserts. Okay, holographic inserts का यूज करके एलोहिम ने उनकी बॉडी को वापस से रिजरेक्ट किया था। बट अरिहाबी इंडक्ट रिजरेक्ट हुए थे following the holographic display. In return उनकी हेल्प में जो डाइवर्ट कर रहे थे वो अटेंशन फ्रॉम जशुहा नाइन, जो बॉडी थी अरिहाबी को वो रिस्टोर की गई थी वापस से लाइफ में बाय the Elohim. Elohim ने उनकी बॉडी को रिस्टोर किया गया था, जबकि वो अवतार भी नहीं थे, लेकिन फिर भी उन्होंने, क्योंकि वो मदद कर रहे थे, उनका डाइवर्ट कर रहे थे अटेंशन अपनी तरफ, तो उनको उसके बाद में इंडिया लेके आया गया, जहाँ पे वो वापस से अगले तीस साल तक वो जिंदा रहे, यानी अरिहाबी तीस साल तक जिंदा रहे। और उनकी जब नेचुरल डेथ हुई तब अरिहाबी की जो सोल एसेंस है उसको असेंड किया गया, वो असेंड हुए to Sirius B through the third eye of Horus portal bridge. उनके असेंशन के बाद साइरस बी में एलोहिम ने उनको स्पेशल फेवर ग्रांट किया और उनकी जो एनर्जी फील्ड है उसको एडजस्ट किया ताकि वो असेंड हो सके to the Sirius star system intensity universe two, जो कि डायमेंशन फोर फाइव एंड सिक्स है, via planetary core of Sirius A intensity universe one, जो कि डायमेंशन वन टू एंड थ्री है। सो, जो स्टोरी है जीसस क्राइस्ट की जो हम आज तक सुनते आ रहे हैं वो इवॉल्व थी माइथोलॉजी जो एलोहिम ने जानबूझ के उस समय पे कंसील की ताकि वो अपनी आइडेंटिटी अवतार की आइडेंटिटी यानी जशुआ नाइन की आइडेंटिटी को प्रिजर्व कर सकें ओके छुपा उनको बचा सकें उनकी लिनिएज को बचा सकें और प्रिजर्व कर सकें अपनी जो पेट्रियार्कल स्लैंथ है उनकी टेम्पलर क्रीड जो वो फॉलो करवा रहे हैं मेल डोमिनेंट सोसाइटी उसको भी प्रिजर्व करके रख सकें उसको भी बचा सकें। जो डिस्टॉर्शंस हैं ट्रू फैक्ट्स ऑफ हिस्ट्री के वो यूज़ किए गए थे ताकि वो जशुआ नाइन की लिनिएज को प्रोटेक्ट कर सकें फ्रॉम पॉलिटिकल परसुएशन और अपीयर कराया गया कि क्राइस्ट के कोई भी बच्चे नहीं हैं कोई भी डिसेंडेंट्स नहीं है कोई भी बच्चे नहीं हुए ताकि जो उनके बच्चे हैं वो पब्लिक व्यू से उनको बचा के रखा जा सके और वो आगे जो सोल पर्पज़ है उनका वो पूरा कर सकें। जो टीचिंग्स थी जशुहा नाइन की और टेम्पलर मेल्चिस्डिक्स की वही प्राइमरी फाउंडेशंस बनी for both Jewish and Christian faiths but जो जूइश रिलीजन है वो एक्नॉलेज नहीं करता जशुहा नाइन को अपना as as their saviour in truth Joshua twelve जो थे वो ट्रू सेवियर थे हिब्रू पीपल्स के लिए क्योंकि उन्होंने री एंटर कराई थी उनकी race morphogenetic field into sphere of Amenti बहुत कुछ ही लोग हैं जो ये जानते हैं कि जशुआ ट्वेल्व और उनके blue flame Melchizedek Essenes ascension school के बारे में। सो मेजोरिटी जो है हिब्रू पीपल की उनको रियलाइज़ नहीं है कि उनका जो उनके जो फोरटोल्ड मसीहा हैं वो एक्चुअली आ चुके थे। इवन दो जशुहा ट्वेल्व के अकम्प्लिश जो जो भी उन्होंने अकम्प्लिश किया, जो भी उन्होंने सोल पर्पस पूरा किया, वो अननोटिस रहा मेजोरिटी ऑफ हिब्रू पीपल के। उन्होंने हिब्रू पीपल नहीं जानते, मेजोरिटी ऑफ हिब्रू पीपल नहीं, उनको नहीं पता कि उन्होंने क्या किया, लेकिन उसका इफेक्ट, उनका जो इफेक्ट है रिस्टोरेशन जेनेटिक डेवलपमेंट का, वो वैलिड था। एक एक ऐसा गिफ्ट जो हिब्रू पीपल को वो दे के गए थे जशुहा ट्वेल्व। ओके, अब बिटवीन 8 AD and 21 AD जब जशुआ ट्वेल्व प्रैक्टिस कर रहे थे असेंशन राइट्स एट गीजा, तब सेवरल जर्नीज की गई बाय जशुआ ट्वेल्व और ब्लू फ्लेम मेल्चिस्डिक एसीन्स। उन्होंने ट्रैवल किया throughout Egypt, Nubia in into Jerusalem, promote करते हुए ओरिजिनल टेम्पलर टीचिंग्स असेंशन की, कि आप असेंशन कैसे कर सकते हो, और अपने ग्रुप्स को इकट्ठा किया, ग्रुप ऑफ पीपल को, ताकि वो उनको गीजा में लेके जा सकें, असेंशन करवा सकें उन ग्रुप्स का, उन लोगों का। प्लान्स बनाए गए कि कैसे जशुहा ट्वेल्व के लिनिएज को प्रिजर्व करके रखा जा सकता है, जो कैरी करेगा full twelve strand DNA imprint. Okay, so जो जिसमें से सिक्स्थ वुमेन को चूज किया गया, जो कि मेल्चिस्डिक क्लोइस्टर सब रेस की थी, उनको चूज किया गया कि वो जशुहा ट्वेल्व के बच्चों को पैदा करेंगी, यानी कि जो फर्स्ट क्राइस्ट उनके बच्चों को पैदा करेंगी। जो कपल चूज किए गए थे वो कपल चूज किए गए थे इन बच्चों के लिए एज गार्जियंस, यानी वो इन बच्चों के गार्जियंस बनेंगे।
जो सिक्स फीमेल्स चूज़ की गई थी, यानी छः औरतें चूज़ की गई थी जो कि रिसीव करने वाली थी, जिन्होंने रिसीव किया जशुआ ट्वेल्व के सीड को, यानी कि जिन्होंने उनके बच्चे को पैदा किया, उनको मैच किया गया, उनको मैच करवाया गया था to a male blue flame Melchizedek, जो कि सर्व करते एक adopted father to the child of Jeshuah twelve, यानी जशुहा ट्वेल्व के बच्चों के एक एडॉप्टेड फादर बनते हो। जशुहा ट्वेल्व इनने कभी भी इन डायरेक्टली इंटरैक्ट नहीं किया। जब वे बच्चे बड़े हो रहे थे तब इन्होंने कभी भी इन बच्चों के साथ डायरेक्टली इंटरैक्ट नहीं किया, कभी भी डायरेक्टली जा कर के वो नहीं मिले इन बच्चों से, ना ही उन्होंने इन छः जो औरतें थी उनका as a husband role play किया, यानी कि ना ही वो उनके पति थे, ना ही वो उनके पति का रोल प्ले किया उन्होंने, ठीक है। जो छह औरतें चूज़ की गई थी उनके बच्चे को आगे पैदा करके आगे कैरी फॉरवर्ड करने के लिए, ना ही उन्होंने उनका बच, ना ही उनके उन हस्बैंड का रोल प्ले किया। बेसिकली ये जो बच्चे पैदा हुए हुए थे, बच्चे क्रिएट किए गए थे तो सीक्रेट प्रोक्रिएटिव राइट्स के थ्रू, उनका जो सोल पर्पस था वो ये था कि वो ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए पैटर्न को जिंदा रख सकें, आगे कैरी फॉरवर्ड कर सकें within the human race. So इन जो डेसेंडेंट्स थे इन बच्चों के, वो स्प्रेड आउट हुए throughout various regions of the earth, okay. और कुछ जो है फ्रेंच फ्रेंच में गए, दूसरे केल्टिक में, फिर कुछ इजिप्शियन लाइन में, कुछ अफ्रीकन जेनेटिक लाइंस में। एक लाइन इस जशुआ ट्वेल्व के डेसेंडेंट्स की, यानी एक बच्चे जो जशुआ ट्वेल्व के हैं, डेसेंडेंट्स हैं अभी भी, वो रिसाइड करते हैं यूनाइटेड स्टेट के कॉन्टिनेंट में। जो छह फैमिली लाइंस बनी जशुआ ट्वेल्व की, वो सीड हुई बिटवीन 18 एडी एंड 23 एडी। उसमें से पांच जो बच्चे थे वो सर्वाइव करे, यानी वो जिंदा रह पाए और वो आगे बढ़ा पाए ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट को आगे, लिनिएज को into human gene pool. So जो लिनिएज थी जशुहा नाइन की, उनके जो तीन बच्चे थे वो उन्होंने भी प्रॉस्पर किया और वो भी स्प्रेड हुए पूरे वेरियस नेशंस में, और आज तक उन्होंने नाइन स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट को आगे बढ़ाया। आज लेटर ईयर्स में उसके बाद जशुहा नाइन ने ट्रैवल किया तिब्बत में, जहां पे उन्होंने एलोहिम की हेल्प से वो असेंड हुए आउट ऑफ मैटर, यानी out of earth in 47 AD to density universe 3, जो कि हमारा आता है dimension 7, 8 and 9, throughout the portions of Tara morphogenetic field, जो कि स्टोर थी within the planetary core of Venus, यानी वीनस के प्लानिटरी कोर में तारा की मॉर्फोजेनेटिक फील्ड को यूज करके वो असेंड हुए। इस असेंशन पैसेज के लिए रिक्वायर था एक टेन स्ट्रैंड डीएनए डीएनए इम्प्रिंट, और ये ज़्यादातर ह्यूमंस के लिए अवेलेबल नहीं है विदाउट डायरेक्ट असिस्टेंस, यानी डायरेक्ट हेल्प और डीएनए रिकंस्ट्रक्शन के, जो कि हेल्प मिलती है डायरेक्ट एलोहिम से या एजोराइट से या फिर दूसरी डेंसिटी यूनिवर्स गार्जियन ग्रुप से। सो, जो टीचिंग्स थी जशुहा ट्वेल्व की वो हाईली सेंसर्ड हुई बाय टेम्पलर मेल्चिसडिक्स, जो लेटर बन जो लेटर आए, बाद में आए, बेसिकली पॉलिटिकली फेमस बने, और उन्होंने uh, जिंदा रखा उनको, उन टीचिंग्स को थ्रू सीक्रेट मिस्ट्री स्कूल्स जो इवॉल्व हुए throughout Europe, Egypt and Middle East और कुछ parts of China and Indonesia. जो टीचिंग्स थी जशुहा ट्वेल्व की वो ओरिजिनली इंक्लूड थी इन मैन्यूस्क्रिप्ट्स जो बाद में जाकर के बनी क्रिश्चियन बाइबल, बट उनको डिस्टॉर्ट किया गया, एडिट किया गया एंटायरली पूरी तरीके से बहुत बार, ताकि वो जो पावर एलाइट की नीड्स है उनके अकॉर्डिंगली उनको बार बार टाइम पे बार बार पॉलिटिकल रिलीजियस मशीन की तरीके से जैसे इवॉल्व हो रहा था उसको एडिट किया गया बाइबल को। और मेन जो बाइबल को एडिट किया गया है वो काउंसिल ऑफ नाइसिया ने एडिट किया है। ओके, सो इवन इवेंचुअली जो टीचिंग्स थी वो उनको बैन किया गया बाय अर्ली क्रिश्चियन चर्चेस, क्योंकि वो डिस्क्लोज करती थी सारी आइडेंटिटी और टेक्निक्स बताती थी एलोहिम की और दूसरी ईटी ग्रुप्स की, और वो ये भी बताती थी कि कैसे मेल्चिसेदेक टेम्पलर क्रीड के अंदर डिवीजन थे। कुछ ही लोग थे जिनको ओरिजिनल जशुहा ट्वेल्व की टीचिंग्स जो थे वो सर्वाइव कर पाए थे इनटू प्रेजेंट टाइम, यानी कुछ ही जशुहा ट्वेल्व की टीचिंग्स, ओरिजिनल टीचिंग्स जो हैं वो आज के टाइम पे हैं, जिंदा हैं, लेकिन उनकी जो रेमिनेंट्स हैं यानी बचे हुए टीचिंग्स के उनको सीक्रेटली प्रिजर्व करके रखा गया है फ्रांस में, और एक दिन उनको भी डिस्कवर किया जाएगा। जो ओरिजिनल टीचिंग्स थी जशुहा नाइन की उनको भी डिस्टॉर्ट किया गया और रिप्रेजेंट किया गया थ्रू पॉलिटिकल और religious structure of various times. जो टीचिंग्स हैं कंटेम्प्रेरी क्रिश्चियनिटी की वो ये बेसिक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है जिसपे सोशल ऑर्गेनाइजेशन और स्पिरिचुअल इनिशिएशन बनाया जा सकता है, ठीक है, और वो रिफ्लेक्ट करता है बहुत थोड़ा सा कंटेंट और मतलब जो ओरिजिनल टीचिंग्स का मतलब था अवतार क्राइस्ट जो देखे गए थे उसका ओरिजिनल कंटेंट, उसका ओरिजिनल मीनिंग का एक बहुत छोटा सा हिस्सा ही दिखाता है। जो फॉलोइंग जशुहा ट्वेल्व के लिनिएज के एस्टेब्लिशमेंट के बाद जो कि 18 एडी से 23 एडी में हुआ, अवतार ने अपना कंप्लीट किया काम अर्थ पे, अपना सोल मिशन पूरा किया और ब्लू फ्लेम मेल्चिसेदेक ने कैरी की अपनी टीचिंग्स लेगेसी और वो बने primary keepers of the secret of the ark of the covenant और स्फेयर ऑफ एमेंती। वेरियस ग्रुप्स को असाइन किया गया था various portions of the whole story, पर किसी भी एक ग्रुप के पास पूरी एंटायर क्रोनोलॉजिकल टीचिंग्स जशुहा ट्वेल्व की नहीं थी। जशुहा ट्वेल्व ने अर्थ को छोड़ा through ark of the covenant at the age of 39 years in 27 AD. जशुहा twelve die नहीं हुए थे, यानी वो मरे नहीं थे, बल्कि वो बॉडीली असेंड हो गए थे, यानी कि उन्होंने अपनी बॉडी के साथ असेंड कर दिया था प्लैनेट तारा पे, और तब से वो इवॉल्व हुए उसके बाद फिजिकल मैटर से भी बाहर, confines of physical matter. So ark of the covenant वापस से रीसील्ड हुआ within the ultra high frequency bands of dimension 3। उनकी असेंशन के फॉलो होने के बाद अवेट और वेट करने लगे उस समय का जब अर्थ की ग्रिड इतनी हाई होगी वाइब्रेशन में कि जिसकी वजह से स्फेयर ऑफ एमेंती वापस से आएगा, जो कि शेड्यूल्ड था, जिसकी वजह से मास असेंशन हो पाएगा, सभी असेंड हो पाएंगे एक मास लेवल पे 2017 में, 2017 एडी में।
ओके, सो उन्होंने मेंटेन किया नॉन इंटरफेरेंस क्योंकि उन्होंने जशुआ ट्वेल्व का जो मिशन था वो सक्सेसफुल हुआ। इसकी वजह से उन सभी ने एक नॉन इंटरफेरेंस फॉलो किया। उन्होंने अलाउ किया एलोहिम को और दूसरे अदर होस्ट मैट्रिक्स फैमिलीज को कि वो डायरेक्ट करें अर्थ इवेंट्स को, उनके कोर्स को जैसा वो चाहते हैं वैसा, क्योंकि उनको ये पता था कि एक दिन जो सच है टेम्पलर का जो सच है, जो लॉ वन का सच है, वो सब कुछ ब्लू फ्लेम मेल्चिसडिक और प्रीस्ट ऑफ उर वो ऑलरेडी उन टीचिंग्स को फॉलो कर रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं और इवेंचुअली वो लाइट में आएगा, जैसे कि ह्यूमन कॉन्शियसनेस उस इवॉल्व होगी कि वो उस चीज़ों को समझ पाएगी, उस दिन ये सब कुछ सामने आएगा सभी के। ठीक है। सो एजोराइट्स ने प्लान किया वेट करना अंटिल जब तक स्फेयर ऑफ एमेंथी अर्थ में, अर्थ के कोर में नहीं आ जाता, उसके पहले वो नॉलेज नहीं लेके आएंगे पब्लिक में, उन्होंने ये डिसाइड किया। और इन द मीन टाइम उन्होंने होप किया, उन्होंने आशा की कि जो मेल्चिसडिक ग्रुप्स जो जिनके बीच में स्प्लिट हो रहा है, वो टूट रहे हैं, अलग अलग हो रहे हैं, वो सब I hope, उन्होंने सोचा कि I hope सब इकट्ठा हो जाएं, ऐसी उन्होंने होप की, ऐसी उन्होंने आशा की within the teachings of law of one. Okay, through Jeshuah twelve ने अपना सक्सेसफुली उन्होंने रीअलाइनमेंट किया ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट का, यानी उन्होंने रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड में स्फेयर ऑफ एमेंथी में ओरिजिनल ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए इम्प्रिंट को सक्सेसफुली अलाइन किया मोस्टली, लेकिन फिर भी ज़्यादातर रेसेस के अंदर अभी भी जेनेटिक डिस्टॉर्शंस के ट्रेसेस हैं from Templar and Templar XL seals, जिनको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है जब हॉल ऑफ एमेंथी ओपन होगा उस समय पे। Elohim, Templar Melchizedeks, blue flame Melchizedeks और बहुत सारे दूसरे अनरिलेटेड होस्ट मैट्रिक्स ग्रुप को असिस्ट जो है वो असिस्ट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं और वो कंटिन्यू हेल्प कर रहे हैं बहुत सारे लोगों की कि वो अपने जीन्स को क्लियर कर पाएँ और वो प्रिपेयर कर पाएँ असेंशन के लिए। ओके, सो जशुहा ट्वेल्व जो ट्वेल्थ लेवल ट्यूरिनिज्म अवतार थे, अवतारा में से आए थे वो, ओके, उन्होंने अपना अर्थ का पर्पस पूरा किया, उन्होंने फुलफिल किया अपना पर्पस अर्थ पे और उन्होंने स्फेयर ऑफ एमेंथी को रेडी करवाया कि वो री एंटर कर पाए अर्थ कोर के अंदर, जिसकी जो जब हॉल ऑफ एमेंथी ओपन होगा तब जो रेस मॉर्फोजेनेटिक फील्ड थी उसको भी रीयूनाइट करा दिया और जिसकी वजह से ओपनिंग जो थी हॉल ऑफ एमेंथी की वो होगी, तो सारी सोल्स वापस से असेंड कर पाएंगी स्फेयर ऑफ एमेंथी में और सभी के जीन कोड्स को इवॉल्व कर, तभी तब उस समय पे सारे जेनेटिक इम्प्रिंट इवॉल्व कर पाएंगे और वो इकट्ठा कर पाएंगे फोर्थ और फिफ्थ डीएनए स्ट्रैंड को। जो प्लान था सारी रेसेस को रेडी करना फॉर 2017 असेंशन, वो वापस से शेड्यूल पे रख आ गया। और सिंस 27 एडी जब अवतार जशुहा 12 असेंड हुए, जो अर्थ की रेसेस हैं वो इवॉल्व होती रही under the primary influence of Elohim और various other host matrix group जो नहीं एसोसिएट करते क्रिश्चियन या जूइश पर्सपेक्टिव से।
सो, जो अचीवमेंट्स थे जशुआ ट्वेल्व के और जशुआ नाइन के वो प्राइमरी मॉर्फोजेनेटिक इम्प्रिंट सभी रेसेस को वापस रिटर्न लेके आना स्फेयर ऑफ एमेंथी में और स्फेयर ऑफ एमेंथी को वापस से जो दो टुकड़ों में बट गया था उसको वापस से एक करना वापस से होल करना वो पूरा हुआ। इनके अकम्प्लिशमेंट्स जो इन्होंने पूरे किए, इन्होंने अपने जो सोल पर्पस पूरे किए, उसने एक स्टेज सेट किया एक मास असेंशन लेवल पे, यानी सभी एक मास असेंशन लेवल पे असेंड कर पाएंगे। लेकिन अभी भी रेसेस को अपने ऊपर बहुत ज़्यादा काम करना है, अपनी हीलिंग कंप्लीट करनी है, अपनी कॉन्शियसनेस को इवॉल्व करना है, अपने जेनेटिक कोड्स यानी डीएनए को एक्टिवेट करना है। ओके, सो ये था हमारा आज का वीडियो। एंड uh, क्योंकि uh, काफ़ी सारे हमारे अंदर पता है आपको कि हमें अपनी कॉन्शियसनेस को रेज करना है, अपने डीएनए टेम्पलेट को हाई करना है। ओके, क्योंकि थ्रू आउट इवोल्यूशन जो रेसेस का हो रहा है, गार्जियन रेसेस ने हमेशा ह्यूमैनिटी को हेल्प करने की uh, कोशिश की है, उन्होंने उनको हेल्प करवाया है। और जो कुछ इस टाइम फ्रेम पे हुआ तो इस टाइम फ्रेम पे बेसिकली वो अपना सोल पर्पस पूरा करके गए, मैं ये कह सकती हूँ। आप अब सभी को एक चीज़ ये समझ में आ चुकी होंगी। ओके, सो इस वीडियो को मैं यहीं स्टॉप करती हूँ, लेकिन इसके आगे अब हम जानेंगे एटलांटियन कॉन्स्पिरेसीज। ओके, और उसमें काफ़ी सारे इवेंट्स हैं जो हम एक एक करके जानेंगे कि एटलांटियन कॉन्स्पिरेसीज क्या थी। थोड़ा सा इस पार्ट में हम जान लेते हैं एटलांटियन एक अटलांटियन कॉन्स्पिरेसीज हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एटलांटियन टाइम फ्रेम पे कुछ ऐसा हुआ था जो कि वापस से एक स्क्रिप्ट लिखी गई थी, ऐसा बोल सकती हूँ मैं आपको, एक, एक स्क्रिप्ट लिखी गई थी जिसको डार्क फॉलन एंजेलिक्स ने स्टेप बाय स्टेप अप्लाई किया है, क्योंकि उनको पता था कि 2017 में ये ओपन होने वाला है, हॉल ऑफ एमेंथी ओपन होने वाला है, असेंशन स्टारगेट ओपनिंग साइकिल शुरू होने वाली है। ओके, जिसको हम स्टीलर एक्टिवेशन साइकिल बोल रहे हैं या स्टारगेट ओपनिंग साइकिल बोल रहे हैं। ओके, ये आने वाली है, तो वो कुछ नहीं कर सकते थे, इस टाइम फ्रेम का वेट कर सकते थे। तो उन्होंने इस टाइम फ्रेम को के लिए बहुत लंबी एक स्क्रिप्ट लिखी जिसको उन्होंने स्टेप बाय स्टेप अप्लाई किया है। ओके, सो उन्होंने को क्या क्या स्क्रिप्ट लिखी, उन्होंने वो क्या क्या इवेंट किए, वो काफ़ी कुछ हमने सक्स और वो उसमें बहुत हद तक सक्सेसफुल भी हो पाए। लेकिन अ, जैसे कि आप सभी को पता है कि वो कम्प्लीटली सक्सेसफुल नहीं हो सकते। ओके, क्योंकि उन्होंने अपनी एक प्लान बनाया था, तो इधर गार्जियन रेसेस ने भी अपनी एक टीम को यहाँ पे भेजा हुआ है, उन्होंने भी अपनी एक प्लानिंग की हुई है गार्जियन रेसेस ने कि ताकि वो सभी को असेंड करा पाए, हमारी पूरी प्लानट अर्थ के साथ साथ सभी सोल्स जो अर्थ पे हैं वो असेंड हो, okay, into higher dimensions. So हम आगे के पार्ट्स में जानेंगे कि एटलांटियन कॉन्स्पिरेसीज क्या थी और कैसे जो है उनको स्टेप बाय स्टेप अप्लाई किया गया। एक लॉन्ग स्क्रिप्ट लिखी गई जिसमें ये तय किया गया कि ह्यूमन जो हैं, जो एंजलिक ह्यूमंस हैं, उनकी कॉन्शियसनेस को उनको उस लेवल पे लेके जाना है जहां वो सब कुछ भूल जाएं, ताकि वो वो ना कर पाएँ जब उनका वो करने का टाइम आए। यानी कि जब स्टीलर एक्टिवेशन साइकिल आए तब उनको जो करना है तब वो वो नहीं कर पाएँ जिसको करने के लिए उनको यहाँ पे भेजा गया है। ठीक है, सो एक तरीके की एक लॉन्ग स्क्रिप्ट ये लिखी गई थी। ये ये अश्योर करना, ये उन्होंने ये देखना था कि उनको उस टाइम फ्रेम तक जब स्टीलर एक्टिवेशन साइकिल आए तब एंजलिक ह्यूमंस इतने डेड हो जाएं, इतना उनको आपको ख़राब करना है, इतना उनको सुला देना है कि वो उठ ही ना पाएँ। ओके, सो आगे हम थोड़ा और डिटेल से जानेंगे कि क्या इवेंट्स हैं, लेकिन अब यही वीडियो मैं यहीं स्टॉप करती हूँ। So sending you lots of love and healing and happy energies to all my soul family जो मेरा ये वीडियो देख रहे हैं। Take care of yourself and see you soon.